त्रिभुज ए बी सी में BE है वो परपेंडिकुलर है AC पे। देखो बना लेते हैं, बनाते ही पता चलेगा क्या दे रखा है। त्रिभुज है यहाँ पे ए बी सी, ठीक है। अब इसने बोला है कि BE परपेंडिकुलर है AC पे, डाल दिया परपेंडिकुलर और BE लिख दिया इसको। अब इसने बोला कि CF परपेंडिकुलर है AB पे, CF परपेंडिकुलर है AB पे, ये CF हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गई, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि ये दोनों यदि एक दूसरे को O पॉइंट पे काट रहे हैं, ठीक है। अब मैं एक पेन चेंज कर लूँगा, इसने फिर से एक लाइन कटवा रहा है। ये OBC और OCB के समद्विभाजक P पर मिलते हैं। ये OBC है, इसका समद्विभाजक ये आया और OCB का समद्विभाजक ये आया, और इन दोनों का जो मिलन पॉइंट है वो पॉइंट नंबर P है, ठीक है। अब आप ध्यान से देखना, मुझे इन चीज़ों को ध्यान से देखना <clears throat> कि यदि BPC एंगल, ये वाला एंगल मुझे दे रखा है क्वेश्चन में कितना, 148 डिग्री, ठीक है। अब मुझे पूछा है ∠A, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, ठीक है। अब देखो आप, आप ट्रायंगल OBC को नोटिस करो। इन ट्रायंगल OBC, ट्रायंगल OBC के अंदर ये क्या है, एंगल bisectors है जो यहाँ पे मिल रहे हैं। तो आपको एक चीज़ पता है कि अगर एंगल बाइसेक्टर यहाँ पे मिल रहे हैं तो एंगल बाइसेक्टर की वैल्यू क्या होगी, तो एंगल बाइसेक्टर की वैल्यू होगी B P C equal to, B P C equal to क्या होगा, 90 plus angle B O C by 2। Basic formula आपको थ्योरम में पता है, ठीक है। अब देखो BPC की वैल्यू 148 दे रखी है, 148 इक्वल टू 90 प्लस ये B, B O C by 2, ठीक है। यहाँ से अगर इसको सॉल्व करोगे तो ∠BOC कितना आएगा, 148 में से 90 गया, 58 बचा, 58 का डबल 116 डिग्री, ठीक है। तो मेरे पास ये वाला एंगल, ये वाला एंगल कितना आ गया, 116 डिग्री। अब देखो ये वाला एंगल 90 डिग्री है, ये वाला एंगल भी 90 डिग्री है, ये वाला एंगल क्या हो गया, शीर्षाभिमुख कोण बोलते हैं जिसको, आमने सामने कोण बराबर होते हैं। एक लाइन जब ऐसे लाइन क्रॉस कर रही है तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल होगा, तो ये वाला एंगल कितना हो गया, 116 डिग्री। अब एक क्वाड्रिलेटरल बन रहा है ये वाला, इसमें सारे एंगल्स का सम कितना होगा, 360 डिग्री, ठीक है। दो एंगल तो हो गए 90 90 180, ये वाला 116 है, बचा हुआ 180 में से 116 ये हो गया तो 100, ये कितना बच गया, 64 डिग्री, ठीक है। तो आपको दिख गया होगा कि मेरा ∠A कितना होगा, ∠A होगा 180 डिग्री माइनस 116 डिग्री, तो जो इसकी वैल्यू आ जाएगी 64 डिग्री, जो ऑप्शन नंबर डी में दे रखा मुझे।
ठीक है, तो आपको ये अच्छा क्वेश्चन था, मतलब ये होता है कि इसमें दो Concept को मिक्स कर दिया है। एक तो जब परपेंडिकुलर काट रही है तब 180 माइनस थीटा होता है, और जब एक इंटीरियर एंगल bisectors जब काटते हैं तो 90 माइनस जो थीटा बाई टू और 90 प्लस थीटा बाई टू का Concept हमारा, वो Concept यहाँ पे यूज हुआ है। 90 प्लस थीटा बाई टू का यहाँ पे यूज हुआ है, 90 माइनस थीटा बाई टू का भी Question बन सकता है मॉक्स में आपके लिए, ठीक है, तो उसके लिए भी प्रिपेयर रहे।